माटी की महके सभी दिवाने होते हैं अगर भोजन तयार करने के लिए बरतन भी मिट्टी के हो तो बात ही क्या मिट्टी के बरतनों में भोजन बनाने का दस्तूर पुराने जमाने में हुआ करता था तम मिट्टी के तवे पर सिकी रोटियां और हांडी पे पकी दाल और सबजिया भोजन का स्वाथ चार गुना कर देती थी वर्तमान के स्टील से निर्मीद बरतन के युग में अगर मिट्टी के बरतन नजर आ जाएं तो शेहरी शेत्र में कोतु हलका विशे हो जाता है खंडवा शेहर के पुनासा रोड़ सहीत अन्ने स्थानों पर राजस्तान से आए लोग इन बरतनों को बैचने के लिए आए हुए हैं इनके पास बच्चों के खिलोने से लेकर मिट्टी से बने तवे, गिलास, चाई के कप और पानी की बॉटल आदी लोगों के आकरशन का केंदर बने हुए हैं राजस्तान के बूदी जीले के 99 शेत्र से आए, राधेशाम ने बताया कि मिट्टी से बने बरतन और दीपक वे गुजरास से लेकर आते हैं और बच्चों के लिए खिलोने और ट्रेक्टर आदी वे पंजाब प्रांत से लाते हैं, इनकी काफिर डिमांड रहती है उन्होंने बताया कि वे हर सारी हां आते हैं, आजकल मिट्टी के बरतनों का क्रेज बढ़ रहा है, लोग इन्हें पसंद भी करते हैं और सजावटी सामान के रूप में इनका उप्योग भी करते हैं खंडवा से ब्यूरो प्रितम लखवाल की रिपोर्ट पूरा मिट्टी के बना हुआ है, इसमें क्या क्या इतम है मिट्टी के? जिलास है, वे दिपे के हांडी है, दवाह है, खोले है जिलास होर ये, कब भी इसके मिट्टी हैं क्या? मट्टी का मट्टी का अच्छ हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब दरें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भुलें